तो साथियों, आज हम प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद के तहत Erving Goffman के बारे में चर्चा करेंगे। इन्होंने अभिनय शास्त्र dramaturgy परिप्रेक्ष्य प्रस्तुत किया था। इनका जो सिद्धांत है वो सबसे हटकर है। और जब दसवीं क्लास है, प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद पे हम चर्चा कर रहे हैं। Erving Goffman ने अनेक अवधारणाएं दी है, जैसे कि अभिनय शास्त्र, फ्रेम एनालिसिस यानी ढांचा, संपूर्ण संस्था, टोटल इंस्टीट्यूट्स, पारस्परिक क्रिया व्यवस्था, प्रभाव प्रबंध एवं अध्ययन विधि। तो इन सब पे आज हम चर्चा करने वाले हैं। पहले एक नज़र इनके जीवन पे डाल लेते हैं। इनका जन्म 11 जून 1922 को कनाडा में हुआ। कहाँ हुआ था? कनाडा के अंदर हुआ था। लेकिन ये अमेरिकी समाजशास्त्री माने जाते हैं क्योंकि ये बाद में अमेरिका के अंदर आके बस गए थे। 19 नवंबर उन्नीस सौ बयासी को इनका निधन हो गया था। तो कनाडा में जन्म हुआ था। कनाडा के बाद ये सेटलैंड द्वीप समूह है, वहां पे चले गए थे अध्ययन करने के लिए, शोध कार्य करने के लिए। बाद में अमेरिका में आए थे और अमेरिका में शिकागो संप्रदाय से जुड़े। किससे जुड़े? शिकागो संप्रदाय से। तो शिकागो संप्रदाय की पहले हम चर्चा कर चुके हैं कि ये क्या है, सूक्ष्म स्तरीय सिद्धांतों के लिए, अंत्यक्रियावादी सिद्धांतों के लिए जाना जाता है। तो प्रतीकात्मक अंत्यक्रियावाद की जो शुरुआत है, इसकी जो पृष्ठभूमि है, इसकी जो नींव रखी थी वो हर्बर्ट ब्लू मीड ने रखी थी। किन्होंने रखी थी? मीड ने रखी थी। बाद में मीड के शिष्य ब्लूमर ने इसको साकार रूप दिया, बिल्कुल इसमें गहराई से कार्य किया, इसको स्थापित किया प्रतीकात्मक अंत्यक्रियावाद में। तो सबसे बड़ा जो रोल है प्रतीकात्मक अंत्यक्रियावाद में वो ब्लूमर का है। और बाद में ब्लूमर के पहले शिष्य रहे थे गोफमैन और बाद में सहयोगी के रूप में भी कार्य किया था, यानी और अधिक उसको आगे बढ़ाने का कार्य किया। उन्नीस सौ तिरपन में इन्होंने डायरेक्टरेट यानी की थी और बाद में ये ब्लूमर के साथ इन्होंने अध्यापन भी करवाया था। कहां पर करवाया था? शिकागो विश्वविद्यालय के अंदर। इन्होंने अपना जो शोध कार्य है, अपना शोध कार्य है वो स्कॉटलैंड के सेटली सेटलैंड द्वीप समूह में किया था। ये द्वीप समूह है, इनमें से एक का इन्होंने सहभागी अवलोकन के जरिए, क्योंकि वहां पे द्वीप समूह में रहे हैं तो एक प्रकार से सहभागी अवलोकन ही हो जाता है। तो उसमें इन्होंने प्रतिदिन के जीवन में, वहां पे प्रतिदिन के जीवन में जो प्रतीक और अनुष्ठान, अनुष्ठान की हम चर्चा कर चुके हैं कि जो हमारे धार्मिक क्रियाकलाप होते हैं जिनको लेवी स्ट्रास ने मिथक कहा है। क्या कहा है? मिथक। तो ये पौराणिक कथाएं होती है, ये क्या अनुष्ठान है, या हमारे जो धार्मिक कर्मकांड होते हैं वो अनुष्ठान होते हैं। तो इन्होंने दिन प्रतिदिन के जीवन में प्रतीकों का प्रयोग किस प्रकार से करते हैं और अनुष्ठान रिचुअल्स का प्रयोग किस प्रकार से किया जाता है, इसके आधार पर, इस अध्ययन के आधार पर एक पुस्तक लिखी।
उस पुस्तक का नाम क्या है, सबसे महत्वपूर्ण है, the presentation of a self in every day life. प्रतिदिन के जीवन में स्वयं को किस प्रकार से हम प्रस्तुत करते हैं, इसके बारे में इन्होंने बताया है। तो ये सब इन्होंने उन्नीस सौ उनसठ में ये किताब लिखी थी, ये इस अध्ययन के आधार पर इन्होंने प्रस्तुत किया था। और एक इसको बोलते हैं अंत्यक्रिया अनुष्ठान। क्या बोलते हैं? अंत्यक्रिया अनुष्ठान। तो ये एक बार ये नेट के एग्जाम में भी पूछा गया है कि किसने अंत्यक्रिया अनुष्ठान की चर्चा है वो की है, तो किसने की? गोफमैन ने। तो एक अध्ययन तो इनका ये हो गया सेटलैंड का। दूसरा जो अध्ययन इन्होंने किया वो उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ सत्तावन तक, उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ तिरपन में इनका शोध कार्य पूरा हो गया था। उसके बाद उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ सत्तावन तक ये national institute for mental health, गौर से देखना इसको, national institute for mental health, mental health का एक संस्थान है, उसमें इन्होंने रिसर्च मिली थी, रिसर्च फेलो के रूप में इन्होंने कार्य किया था। यहां इन्होंने सहभागी अवलोकन के जरिए गहन अध्ययन किया। किनका अध्ययन किया? अगर ये मेंटल हेल्थ में है तो जो मनोरोगी हैं उनका अध्ययन किया है, और इसके आधार पर जो इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी उन्नीस सौ इकसठ में, उस पुस्तक का नाम क्या है? क्या नाम है? पागलखाना। हिंदी में क्या कहेंगे? पागलखाना। मेंटल हेल्थ यानी जो मनोरोगी है वो कहाँ जाते हैं? पागलखाना ही जाते हैं। तो असाइलम पुस्तक का नाम था उन्नीस सौ इकसठ में, असाइलम यानी हिंदी में कहेंगे पागलखाना। इस पुस्तक में इन्होंने जो एक अवधारणा दी थी, टोटल इंस्टीट्यूट, पूर्ण संस्था या कुल संस्थान। कौन सी अवधारणा दी? कुल संस्थान की अवधारणा प्रस्तुत की। तो हम देखते हैं ना कि कुल प्रस्थान की या टोटल इंस्टीट्यूट की अवधारणा किसने दी? गोफमैन ने दी। तो ये किसके आधार पे दी थी, ये चीज आप हमको आज पता चल गया। तो इसमें ये पूछते हैं, अब देखो प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद अगर ब्लूमर है या नहीं है, अगर प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद आ गया तो ब्लूमर ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो ये अवलोकन विधि है, सहभागी अवलोकन है। ये भी पूछा गया है कि गोफमैन ने किनका अध्ययन है वो किया है, किस विधि का अध्ययन से किया, तो अवलोकन विधि का इन्होंने प्रयोग किया था। उन्नीस सौ चौसठ में, उन्नीस सौ चौसठ में स्टिग्मा, स्टिग्मा यानी कलंक, एक अवधारणा दी, पुस्तक दी उन्नीस सौ चौसठ के अंदर, जिसमें इन्होंने बेबलिंग सिद्धांत, लेबलिंग सिद्धांत, सॉरी लेबलिंग सिद्धांत को अधिक विकसित किया। वैसे लेबलिंग सिद्धांत किसने दिया था? लेबलिंग सिद्धांत क्या है? क्या है लेबलिंग सिद्धांत? मैं एक बार इनके ये जो मुख्य मुख्य योगदान है उस पर चर्चा कर, कर रहा हूं, उसके बाद में इनके अभिनय शास्त्र के सिद्धांत पे आएंगे। तो लेबलिंग सिद्धांत क्या है? लेबलिंग सिद्धांत है वो किससे जुड़ा हुआ है? वो अपराध शास्त्र से जुड़ा हुआ है। क्या है? अपराध शास्त्र से जुड़ा हुआ है। ये हावर्ड बेकर ने दिया था। किसने दिया था? बेकर ने उन्नीस सौ तिरसठ के अंदर, उन्नीस सौ तिरसठ के अंदर दिया था। शायद तक कहता है कि कोई अपराधी होता है तो उस पर क्या होता है कि समाज लेबल लगा देता है। क्या लगा देता है? लेबल लगा देता है और बाद में वो करता है। इस लेबल लगाने को हावर्ड बेकर ने के लेबल लगाने को एक विचारक और हैं लेमर्ट। लेमर्ट ने क्या कहा था? प्राथमिक विचलन। क्या कहा था? इसको प्राथमिक विचलन कहा था। याद आ रहा है क्या कुछ? हमने सामाजिक वाले विचलन वाले टॉपिक में ये पढ़ा था। लेमर्ट ने दो प्रकार के विचलन बताए थे, प्राथमिक विचलन और द्वितीयक विचलन। तो लेबल लगना किसी पे, किसी ने चोरी की तो या नहीं की तो उस पर लेबल लगा दिया कि ये तो चोर है, फिर वो व्यक्ति बार बार चोरी करता है। तो इसको कलंक कहा है, स्टिग्मा कहा है गोफमैन ने, हावर्ड बेकर ने इसे लेबल कहा है और लेमर्ट ने इसे क्या कहा है? प्राथमिक विचलन कहा है। ये ब्लूमर, दुर्खिम, लिंडवार्नर और सिमेल, इन चारों से प्रभावित रहे हैं। प्रतीकात्मक अंत्यक्रियावाद इन्होंने ब्लूमर से लिया है, धर्म का अध्ययन किया था इन्होंने वो दुर्खिम से लिया था, परिस्थिति का अध्ययन इन्होंने वार्नर से लिया था। तो इसमें क्या किस अलंकार का प्रयोग हुआ है? रूपक अलंकार का प्रयोग हुआ है। किसका? रूपक अलंकार। रूपक अलंकार कौन सा होता है? रूपक मतलब उपमा या तुलना करना। रूपक का मतलब होता है कि तुलना करना या फिर उपमा देना। तो गॉफमैन ने मानव व्यवहार की तुलना किससे की है? रंगमंच से की है। तो मानव व्यवहार को रंगमंच की उपमा दी है। इसके अलावा इन्होंने अग्रमंच, पश्चमंच, प्रभाव प्रबंध, ढांचा विश्लेषण आदि अवधारणाएं भी दी है। तो अब हम इनके मुख्य सिद्धांत की ओर बढ़ते हैं कि इनका मुख्य सिद्धांत क्या है। तो इनका मुख्य सिद्धांत है नाटकीयता, सौ, dramaturgy और दैनिक जीवन। दैनिक जीवन में किस प्रकार से ड्रामा हम करते हैं। तो रूपक के तौर पे ये इन्होंने नाटक और अभिनय के विचार का उपयोग किया है, जिस पे हम कर, चर्चा कर चुके हैं। यानी रंगमंच की तुलना उपमा, रूपक है वो मानव व्यवहार के साथ की है। तो ये अभिनय शास्त्र क्या है, अभिनय क्या है? तो अभिनय एक कला है। क्या है? अभिनय एक कला है जिसमें एक्टर, अभिनेता या कर्ता, जो हम कर रहे हैं। अब एग्जाम्पल के तौर पे मैं इस सारे सिस्टम को एक साथ ही आपको समझा देता हूं। अब मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो ये क्या है, एक रंगमंच है, ये मेरा ओरिजिनल जीवन नहीं है। तो एक टीचर किस प्रकार से तैयार होके आता है, अपने साथ किस प्रकार से ड्रेसिंग सेंस रखेगा, किस प्रकार से उसका मंच सजा होगा, इसके सहायक उपकरण कौन-कौन से होंगे, तो ये सब क्या है, एक ड्रामा कर रहा हूं मैं और आप दर्शक हैं। मैं इस ड्रामे का एक्टर हो गया, आप दर्शक हो गए। तो आप और हम इस प्रकार से इस अभिनय शास्त्र को समझ सकते हैं। और ये तो मैंने केवल एक एग्जाम्पल दिया है, हम दिन प्रतिदिन के जीवन में ऐसे ही करते हैं। जब आप किसी दूसरे के सामने जाते हैं, यानी जब कोई दर्शक आ जाता है तो हम एक्टर बन जाते हैं, और जब कोई दर्शक नहीं होता है तब हम एक्टर नहीं होते हैं। तो फिल्में देखी होंगी, फिल्में में एक्टर वो किस प्रकार से करता है। तो अभिनय क्या है, एक कला है जिसमें एक्टर करता दूसरे किरदारों की भूमिका को, दूसरे किरदारों की भूमिका को। अब दूसरा किरदार कौन सा है, जैसे हम देखते हैं कि कोई ओरिजिनल व्यक्ति कोई और होता है, वो राम का रोल कर रहा होता है, रोल अदा कर रहा है, भूमिका अदा कर रहा है। या हम कोई फिल्म देखते हैं किसी जीवनी पे बनी होती है, तो वो उसकी भूमिका में होता है। किस में होता है, वो दूसरे की भूमिका के अंदर होता है। तो उस भूमिका को कलात्मक रूप से, कलात्मक रूप से प्रस्तुत किया जाता है, यानी दूसरे की भूमिका को अपनाया जाता है। वो अपनी आई या मैंपन छोड़कर, जो राम बन जाता है एक्टर, तो वो फिर राम का रोल हो जाता है, वो अपने पर्सनल उसका व्यक्तित्व है उसको छोड़ देता है, उसके अपने अहंकार को वो त्याग देता है और वो क्या बन जाता है, मैं बन जाता है, मेरा बन जाता है। ये ड्रामा उसका, उसका एक भाग बन जाता है। तो ये जो मैं से मेरा बनने की प्रक्रिया ना, यही अभिनय है, यही अभिनय है। तो दर्शकों के लिए जो अवलोकनीय व्यवहार है, दर्शकों के लिए जो अवलोकनीय व्यवहार है वही नाटक है। आप देख रहे हो वही नाटक है। तो जैसे कि हम रामलीला का मंचन है वो सदियों से करते आ रहे हैं। शेक्सपियर ने भी अपनी पुस्तक is at is sorry is you light like it, is you like it में कहा है कि विश्व एक रंगमंच है। ये बात है वो शेक्सपियर भी बहुत पहले कह चुके हैं कि संपूर्ण विश्व एक रंगमंच है। एक व्यक्ति को कई भूमिकाओं का निर्वाह करना पड़ता है। वो कभी पिता बन जाता है, कभी दोस्त बन जाता है, कभी बेटा बन जाता है, कभी और कुछ बन जाता है।
तो भूमिकाओं का निर्वाह करते हैं। तो ऐसी बात है वो कौन करते हैं? शेक्सपियर भी करते हैं, क्योंकि शेक्सपियर है वो एक नाटक लिखने वाले, ड्रामा, उन्होंने बहुत सारे ड्रामा लिखे हैं। तो कहीं ना कहीं से हम इसको गॉफमैन और शेक्सपियर को भी एक साथ जोड़ सकते हैं। और गॉफमैन क्या कहते हैं कि इस नाटकीयता के प्रभाव से ही स्व उत्पन्न होता है। क्या होता है? इससे ही स्व उत्पन्न होता है। एग्जाम्पल के तौर पे एक बच्चा जब छोटा होता है तो उसकी कोई भूमिका नहीं होती है, लेकिन उसको धीरे धीरे एहसास कराया जाता है कि तुम बेटा है किसी का, और वो बेटे का रोल अदा करने लगता है। तो वो अपनी मस्ती में मस्त रहता है, लेकिन जैसे ही मम्मी पापा आते हैं, अगर वो अपनी मस्ती में कोई शरारत कर रहा है तो वो क्या है, शरारत करना छोड़ देगा और वो उस भूमिका में आ जाएगा, नाटक करना वो शुरू कर देता है। तो हम देखते हैं कि छोटे बच्चे होते हैं वो बहुत नाटकबाज बन जाते हैं। जब उनको कोई खेलने की या किसी को गोद की मन में होते हैं तो वो रोने लग जाते हैं, तो वो वहां पे नाटक कर रहे हैं, उससे उसका स्व विकास होता है। और ऐसे बच्चे जो नहीं कर पाते हैं उनका सेल्फ है वो विकसित नहीं हो पाता है। तो इस सिद्धांत के अंदर इन्होंने नाटकीयता के सिद्धांत के अंदर दो अवधारणाओं का प्रयोग किया है। एक फ्रंट मंच या सम्मुख। अब हिंदी में कई नाम आ सकते हैं, मंच भी बोल दे, सम्मुख बोल दे, तो फ्रंट होता है वैसे तो। तो क्या होता है जब हम रामलीला देखते हैं, आपने देखी होगी, तो उसमें क्या होता है, सामने रंगमंच सजा होता है। यहाँ पे जैसे कि मैंने अभी चर्चा की, ये जो पिक्चर आप देख रहे हो, तो एक ये रंगमंच है, ये जो हम देख रहे हैं ये सब क्या है, फ्रंट है। ये क्या है, फ्रंट है। इसके ये पीछे पर्दे हैं, इसके पीछे पर्दे हैं, और ये जो कलाकार हैं, इसके जो किरदार हैं, वो इसके पीछे चले जाते हैं तैयार होने के लिए। यानी उस पीछे को भाग को क्या बोला है, बेक बोला है, पश्च मंच बोला है, इसको पृष्ठभूमि इसको बोला है। तो ये इसका पीछे का जो पर्दे का भाग है वो बेक हो जाएगा, ये फ्रंट हो जाएगा। लेकिन इतने से भी काम नहीं चलता है। जब ये एक सीन क्रिएट किया जाता है, उसके अंदर ये माइक दिया हुआ है, इन्होंने अलग वेशभूषा पहन रखी है, इन्होंने अलग वेशभूषा पहन रखी है, बैकग्राउंड है वो भी कुछ इसी प्रकार का होता है, कुछ यहाँ पे फूल वगैरह लगे होते हैं, यहाँ पे चौकीदार लगा है, चौकीदार ने अलग ड्रेस पहन रखी है, सीता ने उसके रूप में ड्रेस पहन रखी है, इन्होंने पीला वस्त्र धारण कर रखा है। तो आप ये सब कुछ देखेंगे तो इसी के ऊपर पूरा का पूरा सिद्धांत है। किनका? गोफमैन का।
तो मंच होता है, तो यह वह मंच है जिसमें अभिनेता, कर्ता, एक्टर अपना अभिनय, अपना ड्रामा दिखाता है और प्रत्येक जो अभिनेता है वो दर्शकों के सामने अच्छा प्रभाव डालने के उद्देश्य से अभिनय करता है। क्या करता है? अच्छा प्रभाव डालने के उद्देश्य से क्या करता है? अभिनय करता है। अब मैं जैसे टीचर हूं तो मेरा अब क्या है कि मैं अच्छा प्रभाव डालना चाहता हूं आप पे कि आपको अच्छी तरीके से चीजें समझ में आए, मैं अपना सर्वश्रेष्ठ करने का प्रयास करता हूं। यही मेरा उद्देश्य होता है और यही सबका उद्देश्य होता है। जब आप एक पुत्र की भूमिका में होते हैं तो अपने माँ बाप की जब सेवा करते हैं, या आप जब पिता की भूमिका में होते हैं तो अपने बेटे या बेटी के साथ सर्वोत्तम प्रयास करना चाहते हो कि उनकी नज़र में वो अच्छा प्रभाव डाल सके, कोई भी ऐसा कार्य ना करे जिससे अच्छा प्रभाव ना पड़े। तो अभिनय का मूल जो है वो क्या है? प्रभाव प्रबंध है। अभिनय का मूल तत्व क्या है? प्रभाव प्रबंध है। तो अच्छा प्रभाव डालने के लिए, अच्छा प्रभाव डालने के लिए क्या करना पड़ेगा? प्रबंध करना पड़ेगा, मैनेजमेंट करना पड़ेगा, फिर ही अच्छा प्रभाव होगा। अगर कोई राम का रोल कर रहा है तो उसको बहुत सारे मैनेजमेंट करने पड़ेंगे, उसको अपना ड्रेसिंग सेंस उस प्रकार से रखना पड़ेगा, उसको अपनी भाषा उस प्रकार से अपनानी पड़ेगी, उसको आचरण उस प्रकार से करना पड़ेगा। तो ये सब होता है प्रभाव प्रबंध, प्रभाव डालने के लिए मैनेजमेंट करना। अब प्रभाव डालने के लिए क्या वो करते हैं कि मंच है वो, उसमें कोई ये तो है नहीं कि एक्टर अकेला होगा, अभिनेता अकेला होगा, उसके साथ में विशेष वेशभूषा होती है जिसकी चर्चा मैंने अभी की, साज सज्जा होती है, पृष्ठभूमि इसी प्रकार से तैयार की जाती है। जैसे फिल्मों में देखते हैं ना, अब पुरानी फिल्म बनती है शिवाजी पे तो बड़े बड़े किले होते हैं, तो वो क्या है? वो साज सज्जा है। तो ये क्यों की जाती है? ये प्रभाव प्रबंध का एक पार्ट है। क्या है? प्रभाव प्रबंध का एक पार्ट है। पार्ट की चर्चा है वो ये महत्वपूर्ण है। यहाँ पे भी अपने अभिनय शास्त्र के सिद्धांत में गोफमैन ने वो किन किन सिद्धांतों का प्रयोग करते हैं, तो उसमें से एक पार्ट है। तो ये पार्ट है, ये जो वेशभूषा साज सज्जा की जाती है, ये सभी वस्तुएं ये प्रभावित तरीके से अभिनय को प्रस्तुत करने के लिए की जाती है। तो इसकी एक पहले से कहानी रची जाती है जिसको क्या बोलते हैं? स्क्रिप्ट, कहानी रचना। पहले पहले कहानी रची जाती है कि तू ये ये संवाद बोलेगा, तू ये ये बोलेगा। श्रोता होते हैं और क्या होते हैं, स्टेज होता है, एक्टर होता है, पार्ट होता है, मास्क होता है। तो ये शब्दावली का प्रयोग है वो मैं गोफमैन ने अपने सिद्धांत में किया है।
तो ये तो बात होगी नाटक की। अब क्या है, हम अपने दैनिक जीवन में, हम अपने दैनिक जीवन में जो अपना कार्यस्थल होता है, अब कार्यस्थल घर भी हो सकता है, कोई ऑफिस भी हो सकता है, कार्यस्थल पर अभिनय करते हैं ठीक उसी प्रकार से जिस प्रकार से रामलीला का मंचन होता है, या आपने कोई फिल्म देखी है, उस फिल्म में कलाकार वो ड्रामा करता है। तो इसको इन्होंने कहा है कि नाटकीय स्वप्रस्तुतिकरण। गोफमैन ने इस प्रक्रिया को क्या कहा है? कार्यस्थल पर अपने आप को प्रस्तुत करने को। गोफमैन ने क्या कहा है? नाटकीय स्वप्रस्तुतिकरण। नाटकीय यानी अपने आप को स्वप्रस्तुतिकरण करना। तो इसमें वस्त्र आते हैं। अब मैं हो सकता है वैसे ही घर में कोई पड़े रहे, लेकिन जैसे ही कोई ऑफिस में जाता है पढ़ाने के लिए तो टाई टूई लगाकर, टाई टूई लगाकर आप है वो जा सकते हैं। तो वो क्या हो जाएगा, उसका विशेष वस्त्र हो जाएगा। मेकअप करते हैं, दूल्हा दुल्हन बनते हैं तो वो अलग करते हैं। डॉक्टर है वो अपनी अलग ड्रेस पहनता है, पुलिस है वो अपनी ड्रेस पहनता है, एयर होस्टेज है वो अपनी अलग ड्रेस पहनते हैं। तो इस प्रकार के हजारों एग्जाम्पल है। अब पुलिस है वो जब घर पे होती है तब तो नहीं करती है, लेकिन वो जब बाहर जाती है और पुलिस थाने में जाती है तो वो क्या करेगी, अपनी विशेष ड्रेसेज पहनेगी ताकि वो अपने आप को पुलिस के रूप में प्रस्तुत कर सके। तो यहीं से गोफमैन कहते हैं कि जब शव बाहरी दुनिया के संपर्क में आता है तो बाहरी दुनिया उसके लिए विशाल रंगमंच है। बाहरी दुनिया, पूरी दुनिया उसके लिए विशाल रंगमंच है। और जो जितना बढ़िया एक्टर होगा वह उतना ही सक्सेसफुल होगा। मार्केटिंग वाले क्या करते हैं, वो बहुत अच्छे एक्टर होते हैं। जैसे एक सेल्समैन होता है। अब सेल्समैन क्या है, एक्टर है। सेल्समैन क्या है, एक एक्टर है। और वो जब हम जाते हैं उसे सामान लेने के लिए तो वो क्या करता है, इस दुनिया के अंदर उसके पास रंगमंच क्या है, ग्राहक, और वो पूरी की पूरी दुकान, वो बोलता है ना मेरे पास तो ये दस हजार का सूट पड़ा है, लाओ निकाल के लाओ। तो वो सब केवल क्या चीज़ है, भौतिक चीज़ों से नहीं बनता है। ये जो प्रभाव प्रबंध है ये क्या है, केवल भौतिक चीज़ों से नहीं बनता है। इसके लिए क्या करना पड़ता है, अभिनय भी करना पड़ता है, एक मानसिक प्रबंध भी करना पड़ता है। तो दूसरे कर्तागण हैं। अब ये क्या होता है, इस रंगमंच में क्या होता है, अब मैं बोल रहा हूं तो मैं एक्टर हूं, लेकिन जैसे ही आप बोलना शुरू करोगे तो मैं क्या हो जाऊंगा, क्या हो जाऊंगा मैं? स्वयं है वो दर्शक बन जाऊंगा। यानी जब हम करते हैं तो हम एक्टर हैं, लेकिन दूसरा बोलता है हम सुनते हैं, तो सुनते ही हम क्या बन जाते हैं? दर्शक बन जाते हैं। तो इस प्रकार से स्व को, सेल्फ को अनगणित अभिनय है वो जीवन के अंदर करने पड़ते हैं। तो स्वयं को समाज के सामने प्रस्तुत करने के लिए तीन चीजों का उपयोग किया जाता है। कितनी चीजों का उपयोग किया जाता है? तीन चीजों का उपयोग है वो किया जाता है। एक व्यवस्था, सिस्टम, जिसमें हम रंगमंच को शामिल कर सकते हैं, पृष्ठभूमि को शामिल कर सकते हैं, संसाधन को शामिल कर सकते हैं, संकेत वाहक को शामिल कर सकते हैं। संकेत का मतलब होता है कि कुछ विशेष प्रकार के शब्दों का प्रयोग करना। तो पृष्ठभूमि है वो क्या है? व्यवस्था है। प्रस्तुति, तो जो चीजें साथ में होती है, ये मेरी पृष्ठभूमि हो गई। अब मैंने कपड़े पहन रखे हैं तो हो सकता है मैं इस प्रकार की ड्रेस है वो घर पे नहीं, वैसे ही मैं कोई टी शर्ट पहन सकता हूं। तो ये क्या हो गया? प्रस्तुति हो गई। और व्यवहार और तौर तरीके भी किस प्रकार से हम व्यवहार है वो करते हैं, तो ये तो फ्रंट होता है। अब क्या होता है? बेक होता है। दूसरा क्या होता है? नेपथ्य से बेक होता है, यानी उसकी पृष्ठभूमि। इसको क्या बोलते हैं? पश्च मंच भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? पश्च मंच भी बोल देते हैं। तो ये पीछे की पृष्ठभूमि होती है जहां दर्शक और दुनिया है वो दिखाई नहीं देते हैं। इसमें किरदार है वो अभिनय के लिए अपने आप को तैयार करते हैं। क्या करते हैं? अभिनय करने के लिए अपने आप को तैयार करते हैं। यानी एक टीचर है वो घर से जब घर में होता है तो वो उसकी पृष्ठभूमि होती है, वो फिर दूसरे के सामने आता है तो वो तैयार करके आता है अभिनय के लिए अपने आप को, उसी प्रकार के ड्रेसिंग सेंस, उसी प्रकार का व्यवहार है वो, आचरण है वो करता है। और इससे क्या है कि व्यक्तिगत स्व है वो जो पहले क्या था, मैं से मेरा बना था ना जब हम रंगमंच करते हैं, अब मैं नहीं हूं, अब मैं आपके हिसाब से, समाज के हिसाब से बोल रहा हूं। और बाद में जब पृष्ठभूमि में चला जाता हूं तो मैं से पुनः, सॉरी मेरा से पुनः मैं बन जाता है, मी से आई बन जाता है। और इसमें क्या होता है? निजी व्यवहार होता है, अनौपचारिक व्यवहार होता है। लेकिन जैसे ही दर्शक आएगा वो अनौपचारिक व्यवहार किसमें परिवर्तित हो जाएगा? औपचारिक व्यवहार में परिवर्तित हो जाएगा। और जैसे ही दूसरा कोई व्यक्ति आएगा अभिनय करना प्रारंभ कर देते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे हमारे, हम सभी परिवारों से आते हैं, सभी परिवारों में कोई ना कोई दंपति निवास करता ही करता है। अब क्या है कि पति पत्नी के बीच में छोटा मोटा झगड़ा आम बात है, ये रूसना मनाना ये थोड़ा बहुत तो चलता ही रहता है। तो कोई व्यक्ति जब घर में दोनों पति पत्नी हैं तो वो क्या कर रहे हैं, तो वो एक दूसरे को हो सकता है कुछ ऐसी वैसी बातें बोल रहे हों, तो दर्शक नहीं है वहां पर, तो वो आपस में कुछ भी है वो लड़ रहे हों, लेकिन जैसे ही कोई घर में मेहमान आता है तो वो खामोश हो जाते हैं। वो फिर क्या है, अपना ओरिजिनल रूप त्याग कर वो समाज के रूप में आ जाते हैं, वो मैं से मेरा बन जाते हैं और उसका व्यवहार है वो पूर्णतः बदल जाता है। या इसी प्रकार से व्यक्ति जब घर में अकेला होता है, कोई दूसरा आता है तो वो झट से कपड़े पहनना शुरू कर देता है, उसी प्रकार से व्यवहार करना शुरू कर देता है। इसी प्रकार से हम कहीं रिश्तेदारों में जाते हैं, शादी में जाते हैं, तो क्या करते हैं, हम अभिनय के लिए तैयार होते हैं कि बराती है वो कैसे बनते हैं। अब हमेशा की तरह तो उसमें नहीं जाएंगे क्योंकि वहां रंगमंच अलग है। रामायण चल रही है तो राम का वेश धारण करना पड़ेगा, और अगर कृष्ण लीला चल रही है तो कृष्ण जी का वेश है वो धारण करना पड़ेगा। तो जब मृत्यु होती है तब हम अलग प्रकार के कपड़े पहनते हैं, अलग प्रकार से अपने आप को तैयार करते हैं, वहां पे खामोश बैठ जाते हैं, कुछ भी हम नहीं बोलते हैं। वो भी एक नाटक ही है। अपने अंदर क्या चल रहा है वो नहीं पता, लेकिन हम बाहर से वो वहां पे हंसेंगे बिल्कुल भी नहीं। और अगर खुशी का माहौल होगा तो वहां हम खिलखिला के हंसते हैं। वहां हंसने का नाटक कर रहे हैं और वहां दुखी होने का नाटक कर रहे हैं, यानी सब पूरी दुनिया अभिनय है। आम जीवन में हम क्या करते हैं, ये तो करते हैं कि जहां दुखी हुआ दुख हो लिए, सुखी हुए सुखी हो लिए, दूसरे के साथ मिल लिए, बोल लिए, उसके दुख हो, सो सैड, बहुत खुशी हुई, बधाई हो, कॉन्ग्रेचुलेशन। तो ये सारी चीज़ों का शब्द का प्रयोग है वो हम करते रहते हैं। तो ये सब इसको बोलते हैं प्रभाव प्रबंध, इसको ही बोलते हैं। तो मैं और मुझे, बैक और फ्रंट, ये दो अवधारणाओं का प्रयोग किया है। और व्यक्ति हमेशा अपने आप को सर्वश्रेष्ठ दर्शाने का प्रयास किया जाता है, वो सबसे अच्छा नाटक करने का प्रयास करता है। अगर आप किसी रिश्तेदारों के जाते हो तो आप अच्छे रिश्तेदार बनना चाहते हो, अगर आप स्टूडेंट हो तो एक अच्छे स्टूडेंट बनना चाहते हो, अगर आप टीचर हो तो एक अच्छे टीचर आप बनना चाहते हैं। तो दूसरों के सामने हमेशा प्रस्तुत है वो संकेतों के रूप में करते हैं। किसके? संकेतवाहक। संकेतवाहक का है, अभी मैं बताऊंगा क्या अर्थ होता है। तो हम सर्वश्रेष्ठ प्रतीकों का प्रयोग करते हैं। किसका करते हैं? सर्वश्रेष्ठ प्रतीकों का प्रयोग करते हैं। उदाहरण के तौर पे जब हम दुकानदार या सेल्समैन के पास जाते हैं तो सेल्समैन और जो दुकानदार की चर्चा होती है वो कैसे होती है? वो दोनों बहुत अच्छा प्रभाव प्रबंध करते हैं और संकेत वाहक है वो बड़े अच्छे प्रयोग करते हैं। जैसे ही हम सूट लाने के लिए जाते हैं या अपने कपड़े लाने के लिए जाता है तो सेल्समैन क्या कहेगा? सेल्समैन कहेगा बहुत खूब फब रहा है आप पे, बहुत अच्छा लग रहा है, ये कलर तो आप पे बहुत मैच कर रहा है, ये डिजाइन तो आप पे अब तो कुछ देखने की आवश्यकता ही नहीं है, मेरे कहने से ले लीजिए, मुझे तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, मुझे तो ये सामान बेचना है, आप नहीं लोगे तो किसी और कोई ले लेगा, लेकिन ये आप पे इतना अच्छा जच रहा है कि और कोई चीज जचेगी नहीं आपके ऊपर, इसलिए मेरे कहने से लो, इसमें मेरा कोई स्वार्थ नहीं है।
तो वो इस प्रकार के जब संकेत वाहकों का प्रयोग करता है तो वो क्या है, अपना प्रभाव छोड़ रहा होता है। और ग्राहक क्या कहता है, उसकी रेट देख लेता है। कई बार हमें लगता है कि ये तो चार हजार रुपये की चीज़ है, तीन हजार रुपये की चीज़ है, पाँच सौ सात सौ की जो भी चीज़ अपनी सोचते हैं कि लिमिट से बाहर है, तो फिर हम क्या कहेंगे कि नहीं जी ये अच्छा नहीं है। अब ये नहीं कहेंगे कि इसकी रेट ज़्यादा है, हम क्या कहेंगे कि नहीं ये तो मुझे पसंद आया नहीं है। अब वो क्या है कि दुकानदार और सेल्समैन है, सॉरी सेल्समैन और कस्टमर है, उनके बीच में वो वार्तालाप होता है, वो एक बहुत अच्छा अभिनय होता है। उसमें कुछ चीज़ें सही होती है, कुछ चीज़ें गलत होती है, और ये एक अच्छा प्रभाव प्रबंध होता है। और जो सेल्समैन, जो दुकानदार अच्छा प्रभाव प्रबंध कर लेता है, उसके तो वो बोलते हैं ना कि राजस्थानी में कहावत है, हो सकता है आपके भी हो, कि बोला बिंगा तो बोरिया भी बिक जाए और ना बोला तो बिंगा आम भी रह जाए। यानी जो बोलता है, जोर जोर से आवाज देता है, अच्छा अभिनय करता है, उसके तो बुरे बेर भी बिक जाते हैं, और जो नहीं बोल पाते हैं उनके आम भी धरे के धरे रह जाते हैं। तो प्रभाव प्रबंध हो गया, इंपॉर्टेंट है प्रभाव प्रबंध। आगे है अध्ययन की विधि, कि अध्ययन के रूप में किस विधि का प्रयोग है वो किया है। तो अध्ययन की विधि के रूप में रूपक एवं अवलोकन का प्रयोग किया है। रूपक यानी मेटोफोर, मेटोफोर ये इनकी महत्वपूर्ण चीज है, इसका प्रयोग किया है एक विधि के रूप में। तो जैसे वो कहते हैं ना कि संपूर्ण विश्व एक रंगमंच है, तो रूपक मतलब उपमा देना। तो विश्व को, विश्व की उपमा किससे की है इसने? रंगमंच से की है। किससे की है? रंगमंच से की है। इसी प्रकार से बहुत सारी चीजों की है, फ्रंट की अवधारणा है उनकी। राजस्थानी नहीं आती है, जब हम लोकल आपस में बातचीत करते हैं तो वो किसी के समझ में नहीं आती है। रॉबिन विलियम्स ने अपनी पुस्तक sociology थिंकर्स में, sociology थिंकर्स में अवलोकन के तीन प्रकार बताए। कितने प्रकार बताए? अवलोकन के तीन प्रकार बताए। ये अवलोकन का विषय है, लेकिन मैंने यहाँ पे इसको लिया है क्योंकि मैं भी पहली बार ही पढ़ रहा था इनका वर्गीकरण, कि विलियम्स ने ये तीन प्रकार के अवलोकन के वर्गीकरण बताए। एक जातीय अवलोकन, इसको बोलते हैं ना आजकल एथनो, इसको विधि के रूप में प्रयोग करते हैं, एथनो मेथडोलॉजी। तो इसमें सामान्य जनजीवन का अध्ययन है वो किया जाता है। तो ये एथनो मेथडोलॉजी है, इसको बोलते हैं जातीय या नर जातीय। क्या बोलते हैं? नर जातीय अवलोकन। तो इन्होंने गॉफमैन ने खूब इसका प्रयोग किया है, इसका खूब प्रयोग किया है।
इन्होंने अपने जो पागल खाने मेंटल हेल्थ रिसर्च जो इंस्टीट्यूट था उसमें भी इसका प्रयोग किया और सेटलैंड द्वीप समूह में भी इसका प्रयोग किया। दूसरा होता है प्रकृतिवादी अवलोकन, यानी प्रकृति किसी प्रकार की है, जैसे बोलने की शैलियां हैं उनका अध्ययन है वो प्रकृति के रूप में किया जाता है स्वाभाविक रूप से। और एक होता है तीसरा प्रकार है द्वितीयक अवलोकन, जातीय प्रकृति और द्वितीय अवलोकन। द्वितीय अवलोकन में क्या होता है कि प्राथमिक अवलोकन में तो चीजों को प्रत्यक्ष देखा जाता है, द्वितीयक में क्या है, द्वितीयक जो स्रोत होते हैं, द्वितीयक सोर्स कौन कौन से होते हैं, समाचार पत्र होते हैं, उपन्यास होते हैं, कहानियां हो सकती है, कोई भी लिखित रिपोर्ट्स हो सकती है। तो इन्होंने जासूसी उपन्यासों का, जासूसी उपन्यासों को प्रयोग में लिया है और उनका अवलोकन किया है। तो इस प्रकार इनका जो अवलोकन होता है उसको द्वितीयक अवलोकन कहते हैं। और गोफमैन पे आलोचना की जाती है कि इन्होंने जो अध्ययन सामग्री है इनकी वो प्राथमिक से कम द्वितीयक स्रोतों से अधिक प्राप्त की है। इनके अंदर जितने भी कोई सामग्री होती है, कंटेंट होता है द्वितीयक संसाधनों में, तो ये बड़े ही खूबसूरत तरीके से, वैसे हम चर्चा करेंगे इनकी आलोचना में, तो ये बहुत ही खूबसूरत ढंग से उन सबको एक फ्रेम में डाल देते हैं। क्या कर देते हैं, एक फ्रेम में डाल देते हैं, यानी फ्रेम एनालिसिस करते हैं। उन्नीस सौ चौरानवे में ये इनकी, फिर रुक रुक के चल रहा है, रुक रुक के फिर फ्रेम एनालिसिस या ढांचा विश्लेषण। तो गोफमैन के अनुसार व्यक्ति जो कुछ करता है वो समाज द्वारा दिए गए ढांचे में करता है। क्या करता है व्यक्ति, जो भी कुछ करता है वो समाज द्वारा दिए गए ढांचे में करता है। उनको एक मेल डाल दो भी, दिक्कत बहुत आ रही है। तो जिस प्रकार से इमाइल दुर्खिम ने सामाजिक तथ्यों का अध्ययन किया है, जिस प्रकार से इमाइल दुर्खिम ने सामाजिक तथ्यों का अध्ययन किया है, उसी प्रकार से इन्होंने ढांचे का प्रयोग किया है सामाजिक ढांचे के अनुसार। और ये जो सामाजिक ढांचा है वो सामाजिक परिस्थिति में निहित होता है, सामाजिक स्थिति के अंदर निहित होता है। जैसे अलग अलग ढांचे हो जाते हैं, जैसे विवाह है, जन्म है, मृत्यु है। तो विवाह के अंदर क्या होगा पहले से निश्चित होता है कि विवाह के अंदर ये ये परंपराएं होगी, मृत्यु होती है तो ये ये परंपराएं होगी, जन्म होगा तो ये ये परंपराएं होती है। तो इन समारोह में सब कुछ होता है वो पहले से निश्चित होता है और ये समाज की प्रकृति के आधार पे होता है। जिस समाज की जैसी प्रकृति होगी, जनजातियों में विवाह के अवसर पे अलग प्रकार की क्रियाएं होगी और नगरीय समाज है तो उसमें विवाह के अवसर पे अलग क्रियाएं होगी और ग्रामीण समाज है तो अलग प्रकार की क्रियाएं होगी। तो व्यक्ति है इन ढांचों से बाहर नहीं जा सकता, इन ढांचों के अंतर्गत ही वो अपना सामाजिक क्रिया करता है।
और इन्होंने दो प्रकार के ये ढांचे बताए हैं, फ्रेम बताए हैं, एक भौतिक या प्राकृतिक फ्रेम और एक सामाजिक फ्रेम। भौतिक या प्राकृतिक फ्रेम और सामाजिक फ्रेम। भौतिक यानी भौतिक जो चीजें हैं, पर्यावरण है, वो समाज पे प्रभाव डालता है, उस प्रकार की उनकी गतिविधियां होती हैं, क्रियाएं होती है। और सामाजिक फ्रेम यानी जो विवाह संबंधी, जन्म संबंधी जो क्रियाएं होती है, उनको उन्होंने सामाजिक फ्रेम कहा है। और इस जो इनका ढांचा विश्लेषण है, इसका आधार क्या है? सामाजिकता है। क्या है? सामाजिकता इनका आधार है। ये पारस्परिक क्रियाओं के आधार पे होता है। ये जो ढांचा है, ये जो क्रियाएं होती है वो क्या है? पारस्परिक क्रियाएं होती है। किस प्रकार की क्रियाएं होती है? पारस्परिक क्रियाएं होती है। तो इसको बोलते हैं पारस्परिक क्रिया व्यवस्था। क्या बोलते हैं? पारस्परिक क्रिया व्यवस्था। तो ये सूक्ष्म सामाजिक क्रियाओं को क्या करते हैं? बड़े ही संरचनात्मक तरीके से विश्लेषण करते हैं। गॉफमैन है जो सूक्ष्म सामाजिक क्रियाएं हैं यानी अंतःक्रियाएं हैं, उनका बड़ा ही अच्छे तरीके से विश्लेषण करते हैं। पारस्परिक क्रिया से मतलब है, जैसा कि नाम से स्पष्ट हो रहा है, अंतःक्रिया। पारस्परिक यानी दो या दो से अधिक लोग भौतिक रूप से एक दूसरे के सामने उपस्थित होकर क्रिया करते हैं, तो उसे पारस्परिक क्रिया कहा है। और पारस्परिक क्रिया में जो भी कार्रवाई होती है, जो जो चीजें होती है, उसका कर्ता अर्थ निकालता है। क्या करता है? करता है वो अर्थ निकालता है। और अर्थ है वो किस पे निर्भर करता है? वो हमेशा संदर्भ पे निर्भर करता है। किस पे निर्भर करता है? संदर्भ पे निर्भर करता है। जैसे हमारी कुछ चार पांच दोस्तों के सब जब वार्तालाप होता है तो हम उसको कोई बात बोलते हैं, हम उसको कोई बात बोलते हैं कि बहुत आनंद आ रहा है, या जैसे एग्जाम्पल के तौर पे बोल देते हैं कि छह बजने वाले हैं, छह बजने वाले हैं। अब ये छह बजने का अर्थ क्या है? क्या अर्थ है? अब अगर छह बजे ऑनलाइन क्लास है आपकी, तो आप कहोगे कि अभी छह बजने वाले हैं, तो अब इसका अर्थ कौन करेगा? इसमें अर्थ कैसे लगेंगे? इस जो संदर्भ को जानता है ना, वही उसका अर्थ बता सकता है, दूसरा नहीं बता सकता। दूसरे को तो पता ही नहीं कि छह बजने वाला क्या होने वाला है। या किसी के कोई और काम है, बस जाना है, कहीं को बाहर जाना है, तो वो कहेगा घर पे कि छह बजने वाला है। तो अगर जिसको पता है ना कि छह बजे ये बाहर घूमने के लिए जाते हैं, तो वही यानी संदर्भ को जानना जरूरी है। संदर्भ के आधार पे अर्थ है वो निहित होते हैं। इन्होंने अनेक अवधारणाएं प्रतिपादित की है, जैसे व्यक्ति, तो व्यक्ति है वो दो भी हो सकते हैं अंतःक्रिया में, पारस्परिक अंतःक्रिया में हजार भी हो सकते हैं, लाख भी हो सकते हैं, लेकिन अध्ययन का केंद्र कौन है? व्यक्ति है। अध्ययन का केंद्र कौन है? व्यक्ति है। तो अंतःक्रिया होगी तो उसमें व्यक्ति ही अध्ययन का केंद्र होगा। फिर उन व्यक्तियों के बीच में क्या होता है? संपर्क होता है। क्या होता है? संपर्क होता है। ये संपर्क है वो प्रत्यक्ष हो सकता है या अन्य माध्यमों से हो सकता है। और अब व्यक्ति आगे, दो व्यक्ति आगे, आपस में आगे, तो वो वहां तक संपर्क है। फिर क्या होती है? उनकी मुठभेड़ होती है। क्या शब्द का प्रयोग किया? मुठभेड़, सामना, अनकाउंटर्स। ये पुस्तक रही है उन्नीस सौ इकसठ के अंदर। तो इसमें उन्होंने कहा है कि उनके बीच में मौखिक संचार होता है, उसको उन्होंने क्या कहा है? अनकाउंटर्स कहा है, मुठभेड़ कहा है। वैसे नहीं कहा है जैसे कि आजकल योगी जी अपराधियों, अपनी पुलिस को बोलते हैं कि अपराधियों के साथ आपको मुठभेड़ करनी है। अनकाउंटर्स जो होते हैं ना, वो अनकाउंटर यहाँ पे नहीं है, ये योगी जी वाला अनकाउंटर नहीं है, ये वैसे ही आमना सामना होना है। फिर क्या होता है, जब आमना सामना होता है तब अभिनय शुरू होता है। तब क्या होता है? अभिनय शुरू होता है। इसको इन्होंने साथ में एक शब्द का प्रयोग किया है, सामाजिक प्रसंगों का अनुष्ठान। सामाजिक अनुष्ठान यानी जो कि हमारे मुहावरे होते हैं, जो हमारी कहानियां होती है, उनको अनुष्ठान कहते हैं। उनका भी प्रयोग इन्होंने सामाजिक अंतःक्रिया के दौरान किया है। जैसे हम बीच में बार बार मुहावरों का प्रयोग कर लेते हैं ना, तो वो अनुष्ठान या कोई कहानी का कि तू ज्यादा है ना राजा हरिश्चंद्र बनने की कोशिश मत कर, तो वो क्या है, राजा हरिश्चंद्र की जो कहानी है वो क्या है, एक प्रकार का अनुष्ठान है। तो इस प्रकार के जो सामाजिक प्रसंग होते हैं उनका प्रयोग भी हम अंतःक्रिया के दौरान करते हैं। आगे है, अब क्या होता है कि पारस्परिक क्रिया में एक रूपता होती है। क्या होती है? एक रूपता होती है। जैसा समाज होता है व्यक्ति वैसा ही व्यवहार करता है। क्या है? जैसा समाज होता है वैसी ही व्यक्ति की एक रूपता होगी। इसको इन्होंने कहा है टाई साइंस, बांधना, यानी जितनी भी व्यक्ति का व्यवहार है उसको एक बांध, एक चीज में बांध दिया है। किसको? व्यक्ति के क्रियाओं को। अब क्रियाएं तो बहुत सारी होती है, अब उन क्रियाओं को एक साथ बांध के रखेंगे, एक साथ ही समझेंगे ना, तभी हम उनको समझ पाएंगे। और ये क्या होता है, एक रूपता होती है, वो क्या होती है, समाज के आधार पे होती है। क्या होती है? समाज के आधार पे होती है। इसीलिए सी एच को क्या कहते हैं कि व्यक्ति है वो समाज का दर्पण है। व्यक्ति है वो समाज का दर्पण है, क्योंकि हमेशा क्रियाएं भूमिका है वो स्वीकार कर ली जाती है और किस प्रकार से की जाती है, समाज के अनुकूल की जाती है। जैसा समाज होगा वैसी व्यक्ति की क्रिया होगी, यानी व्यक्ति समाज का दर्पण है। लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता है, कभी-कभी व्यक्ति उसमें निर्वचन करता है, तोल मोल करता है। क्या करता है? तोल मोल करता है, निर्वचन करता है, उसको अपना अर्थ प्रदान करता है। जैसे कि शादी हो जाती है, पति पत्नी है, अब पति पत्नी का जो रिलेशन है वो क्या आज जैसा है वैसा ही हमेशा होता था? बिल्कुल नहीं होता था। पहले तो जो पति बोल देता था वो पत्नी स्वीकार कर लेती थी, और ऐसा भी होता था कि पति है वो मारपीट भी कर लेता था, लेकिन पति है पत्नी है वो कुछ भी नहीं कहती थी। तो ये क्या था, ये उनका जो अंत्यक्रिया थी वो समाज में स्वीकार्य थी और व्यक्ति उसको ज्यों का त्यों स्वीकार कर लेता था, पत्नी उसको स्वीकार कर लेती थी। लेकिन अब क्या होता है, पत्नी ने कहा कि हमेशा से ऐसा चलता नहीं आएगा, यानी जो उसकी भूमिका है वो ज्यों की त्यों स्वीकार नहीं करती है। वो क्या कहती है कि ये ऐसा नहीं चलने वाला है, तलाक दो, बात खत्म करो। पहले तलाक तो होते नहीं थे, तलाक दो, बात खत्म करो। तो फिर वो क्या है, तोलमाल चलता रहता है कि अब देखो आपको बर्तन भी धोने पड़ेंगे, आपको कुछ काम भी है, मुझे सहयोग भी करना पड़ेगा, और अब मैं बाहर नौकरी करने भी जाऊंगी। तो इस प्रकार से ये तोलमोल चलता रहता है, क्रियाएं बराबर बदलती रहती है और सामाजिक संरचना बराबर बदलती रहती है। तो ये तीन प्रकार के शव की अभिव्यक्ति है। तीन प्रकार बताए हैं एकता के, जो एकता होती है समाज के अंदर, एक शव की अभिव्यक्ति, तो इसमें क्या होता है कि व्यक्ति स्वयं अपनी क्रिया करता है या किसी दूसरे की भूमिका को निभाता है। संस्थागत एकरूपता, यानी जैसे किसी संस्था के अंदर कोई रहता है, जो टोटल इंस्टीट्यूट की इन्होंने बात की ना, कुल संस्था की, तो उसमें वो सारे के सारे क्या होते हैं, एक जैसा व्यवहार करते हैं। वो सारे के सारे वहां अगर मेंटली डिस्टर्ब है तो वो क्या कहेंगे कि हम मेंटली डिस्टर्ब नहीं है, मैं पागल नहीं हूं। तो इस प्रकार की एकरूपता उनके अंदर होगी। और तीसरी है शरीर की प्रासंगिकता, यानी एकरूपता में संरचना महत्वपूर्ण होती है। ये संरचना भौतिक एवं शारीरिक रूप से प्रदर्शित की जाती है। गोफमैन ने इसे लिंग और जेंडर विज्ञापन कहा है। क्या कहा है? लिंग और जेंडर विज्ञापन कहा है। आगे है इनकी आलोचनाएं है वो किस मुद्दों को लेकर हुई है, तो इनकी आलोचना है वो गोल्डनर ने अपनी पुस्तक coming crisis of western sociology में की है। इनको एक सनकी कहा है कि ये छोटी छोटी बातों को लेकर अत्यधिक महत्व देते हैं, क्योंकि इन्होंने तो क्या किया, अंत्यक्रिया होती है उनको ही अपने अध्ययन का केंद्र बनाया है। तो ये कहते हैं छोटी छोटी बातों पे ये ध्यान देते हैं, अत्यधिक ध्यान देते हैं। इन्होंने कोई सिद्धांत निर्मित नहीं किया है, इन्होंने कोई वैज्ञानिक पद्धति का उपयोग नहीं किया है। ये तो लेख लिखते हैं, ये क्या है, ऐसे टाइप चीजों को लिखते हैं, कोई सिद्धांत नहीं होता है, कोई कार्य कारण संबंध नहीं होता है। तो सिद्धांत, इनका जो सिद्धांत है वो किसी भी सिद्धांत में नहीं आता है। एक अवधारणा दी थी इन्होंने कुल संस्था टोटल इंस्टीट्यूट उन्नीस सौ सत्तावन के अंदर, on the characteristics of social institute में संपूर्ण संस्था क्या होती है, एक बंद संस्था होती है, जैसे कि एक पागलखाना की बात इन्होंने की है, जहां पर सब कुछ निर्धारण है वो वहाँ की जो प्राधिकरण होता है, जो मुख्य लोग होते हैं वो करते हैं। उनके बीच में एक समुदाय रहता है जो मुख्य समुदाय से कटा रहता है, जैसे जेल है, पागलखाना है, आवासीय है, होटल है या खुली जेल है। तो वहाँ काम भी वहीं होता है और निवास भी वहीं होता है, दोनों एक ही स्थान होते हैं, काम और निवास के। अब है जो हम बात कर रहे थे प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद की, सूक्ष्म एवं पारस्परिक क्रिया सिद्धांत वेताओं की, तो इनकी मुख्य विशेषताएं क्या है? इनकी मुख्य विशेषताएं क्या है? आनुभविक अध्ययन और निकटतम अध्ययन। ये क्या करते हैं? आनुभविक अध्ययन करते हैं। ये जीवन को बड़े नजदीक से देखते हैं, ऐसे नहीं कि अपनी कुर्सी पे बैठ गए और कुछ चीजें लिखेंगे। ये सामान्य जनजीवन में जाते हैं, सामान्य लोगों को देखते हैं, फिर अध्ययन करते हैं, निकटतम अध्ययन करते हैं, आनुभविक अध्ययन करते हैं, सहभागी अवलोकन का प्रयोग करते हैं। क्या करते हैं? सहभागी अवलोकन का प्रयोग करते हैं। ये सारे के सारे ज्यादातर है वो शिकागो संप्रदाय से संबंधित है। किससे संबंधित है? शिकागो संप्रदाय से संबंधित है। और शिकागो संप्रदाय है वो नगरीय जीवन और सामाजिक समस्याओं पे, अपराधों पे मुख्य रूप से लिखता है। ये छोटे समूहों का अध्ययन करते हैं। इसमें सिद्धांत निर्माण बहुत कमजोर होता है। ये प्रतीकात्मक अंतःक्रिया या, या सूक्ष्म जो सिद्धांत है उनकी मुख्य विशेषताएं हैं। अब एक नजर इनके पुस्तकों पे डाल लेते हैं कि कौन-कौन सी पुस्तकें लिखी। तो कई पुस्तकों का तो जिक्र आ चुका है, इनके अलावा जो कुछ पुस्तकें और बच गई है उन पे हम चर्चा कर लेते हैं। Communication conduct in an island community, Shetland की यहाँ पे बात की रही है उन्नीस सौ तिरपन के अंदर, यहाँ पे इन्होंने शोध किया था। बिहेवियर इन पब्लिक प्लेसेज उन्नीस सौ तिरसठ के अंदर कि पब्लिक प्लेस के अंदर किस प्रकार का व्यवहार होता है। रिलेशंस इन पब्लिक, पब्लिक में किस प्रकार के रिलेशंस होते हैं, ये पुस्तक है इनकी। इंटरेक्शन रिचुअल्स, अंतःक्रिया अनुष्ठान, इनका हिंदी में क्या हो जाएगा? अंतःक्रिया अनुष्ठान, ये इनकी पुस्तक का नाम है। तो जो परीक्षा में पूछी जा चुकी है। जेंडर एडवर्टाइजमेंट, विज्ञापन, लिंग विज्ञापन, ये महत्वपूर्ण है, ये अगली बार नेट के अंदर आएगा। ये प्रश्न इस पुस्तक से अगली बार नेट के अंदर ये प्रश्न जरूर आएगा मुझे लगता है। और forms of talk, forms of talk, बातचीत की फॉर्म्स, स्वरूप, तो ये इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं। तो आपने इतने प्रेम से मुझे सुना, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।